So hello everyone, Badshai trading room में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते हैं। सो, दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लोग एक एडवांस प्राइस एक्शन की pattern सीखने वाले एंड जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और चार्ट के अंदर देखे जाने वाली pattern है, जिसको हम लोग कहते हैं harmonic bullish harmonic pattern. And दोस्तों ये जो pattern मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ ना, एक्चुअली मैं नहीं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, कोई और एक्सप्लेन करने वाला है। एंड दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, पूरा देखने के बाद मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है वीडियो के अंदर आप अपना रिव्यू शेयर करना, because video को बनाने के लिए हम लोगों ने बहुत ही मेहनत किया है और हम लोग आप लोगों से जानना चाहते हैं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं वीडियो।
हेलो एवरीवन, मैं Badshai trading टीम से हूँ। जब भी हम chart pattern analysis करते हैं तो बहुत सारे chart pattern देखने मिलते हैं। आज के वीडियो में आप लोगों के साथ बुलिश harmonic chart pattern के बारे में डीपली डिस्कस करने वाली हूँ। बुलिश harmonic chart pattern एक ट्रेंड रिवर्सल pattern होता है। ये pattern एक बुलिश टाइप का pattern है। तो चलो दोस्तों, अब हम समझते हैं बुलिश harmonic chart pattern कब बनता है और इसे बनाते समय किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में तेजी का ट्रेंड चल रहा है। तेजी का ट्रेंड मतलब मार्केट एक higher high and higher low formation बनाता है। इसको चार्ट में समझते हैं। देखो, मार्केट पहले एक हाई बनाकर रिट्रेसमेंट लेता है, वो भी पिछले वाले हाई से थोड़ा नीचे। उसके बाद पिछले हाई को ब्रेक करके दूसरा हाई बनता है। इसको तेजी का ट्रेंड माना जाता है। बुलिश harmonic pattern बनने में यह आवश्यक है कि शुरुआती ट्रेंड अपट्रेंड हो। इसके बाद प्राइस चार्ट में रेजिस्टेंस बनाकर नीचे आने लगता है। तेजी के ट्रेंड को बरकरार रखते ही पास में एक सपोर्ट बनाकर वापस से ऊपर जाने लगता है। इस प्रकार से चार्ट में पहले रेजिस्टेंस और पहला सपोर्ट बनता है। इसके बाद प्राइस वापस से ऊपर जाने लगता है और ठीक रेजिस्टेंस के थोड़ा नीचे एक हाई लो बनाकर उसके आसपास दूसरा रेजिस्टेंस बनाता है और प्राइस वापस से नीचे आने लगता है और वापस आकर दूसरा सपोर्ट बनाता है। लेकिन यहाँ दूसरा सपोर्ट पहले सपोर्ट की तुलना में लोअर होता है। अब हमें दोनों रेजिस्टेंस दो सपोर्ट को fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स के साथ लगाकर कंपेयर करना है। मतलब first resistance fibonacci retracement levels की 0% लेवल पर होना चाहिए and first support fibonacci retracement levels के 61.8% पर होना चाहिए। इसके बाद हमें second resistance fibonacci retracement levels के 23.6% पर होना चाहिए and second support fibonacci retracement levels के 78.6% लेवल तक होना चाहिए। इस फॉर्मेशन को बुलिश harmonic chart pattern कहते हैं। उसके बाद जब प्राइस सेकंड सपोर्ट लाइन को टच करके वापस ऊपर निकल जाए तब यह pattern पूरा होता है।
और तेजी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार बुलिश harmonic chart pattern की रचना इस तरह से होती है। उसके साथ और एक बात जानना जरूरी है कि बुलिश harmonic chart pattern में जो फाइव पॉइंट होते हैं उनका उपयोग चार्ट पर लगाने में कैसे करते हैं उसको जानना जरूरी है। तो चलो दोस्तों, इसमें X, A, B, C, D यह फाइव पॉइंट होते हैं। पहले मार्केट एक्स पॉइंट से शुरू होता है और फर्स्ट रेजिस्टेंस मतलब ए पॉइंट तक जाता है। वहां से वापस नीचे आने के बाद फर्स्ट सपोर्ट मतलब पॉइंट बी तक जाता है। इसके बाद वहां सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर की तरफ सेकंड रेजिस्टेंस मतलब पॉइंट सी तक जाता है एंड वहां से रेजिस्टेंस लेके मार्केट वापसी नीचे सेकंड सपोर्ट मतलब पॉइंट डी तक आता है। इस तरह इन पॉइंट का उपयोग बुलिश harmonic pattern में किया जाता है। chart pattern के साथ टाइम फ्रेम का कोई महत्व नहीं है, यह हर एक टाइम फ्रेम में बनता है और हर एक टाइम फ्रेम में अच्छी तरह से काम भी करता है। तो चलो दोस्तों, अब हम समझते हैं बुलिश harmonic chart pattern के साथ कोई भी स्टॉक कैसे बाइंग कर सकते हैं। उससे पहले आपको मैं यह बता दूं कि अगर आपको risk reward ratio and stop loss क्या होता है उसको जानना होगा, क्योंकि chart pattern के साथ बाइंग और सेलिंग करने में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और स्टॉप लॉस का महत्वपूर्ण उपयोग होता है। एंड इस पैटर्न का उपयोग करने के लिए आपको fibonacci रिट्रेसमेंट को भी जानना जरूरी है। तो चलो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं बुलिश harmonic chart pattern के साथ हम कैसे बाइंग पोजीशन ले सकते हैं। दोस्तों, आपको बुलिश harmonic chart pattern की फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, तो आपको सबसे पहले लो एंड हाई को मार्क करना पड़ेगा। उसके बाद आपको fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स को उस हाई से लो तक लगाना होगा। उसके बाद फर्स्ट सपोर्ट फाइंड करना पड़ेगा, वो भी fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स की 61.8% को टच करते हुए। और इसके बाद आपको सेकंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना पड़ेगा, वो भी fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स के 23.6% टच करते हुए। मार्केट नीचे की तरफ आने के बाद सेकंड सपोर्ट फाइंड करना पड़ेगा और फर्स्ट सपोर्ट से भी लो चाहिए एंड fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स की 78.6% को टच करते हुए। अब हमें बाइंग पोजीशन बनाने के लिए यह देखना है, जब कोई कैंडल fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल 78.6% को टच करके ऊपर की तरफ एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है डॉट एंड उसके ऊपर मार्केट क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हम बाइंग पोजीशन बनाते हैं। और बाइंग पोजीशन बनाने के बाद जिस कैंडल को बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर क्लोजिंग दे है उसी लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, जहां हमने बाइंग पोजीशन बना ली और स्टॉप लॉस के बीच का डिफरेंस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के अनुसार नहीं है तो आप यह ट्रेड को मत लेना, इसमें आप अपने कैपिटल को सेव कर सकते हैं। यदि आपके कंडीशन अनुसार ट्रेड आपको मिला एंड उसको लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। इसमें आखिरी पॉइंट यह है, हमें प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पर करना है।
प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए आपको यह देखना पड़ेगा जहां पर आपका पहला near by fibonacci retracement level मतलब 61.8%, इसको हम फर्स्ट टारगेट मानते हैं। उसके बाद वाला fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स होता है मतलब 50% का, इसको हम सेकंड टारगेट मानते हैं। एंड उसके बाद हमारा last and third target fibonacci retracement levels 38.2% को मानते हैं, इसको हम स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी रख सकते हैं। एक बार हमारा टारगेट कंप्लीट हो गया तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम बुलिश harmonic chart pattern के साथ बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। तो चलो दोस्तों अब हम चार्ट में बुलिश harmonic chart pattern को समझ लेते हैं कि बुलिश harmonic chart pattern के साथ हम बाइंग कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्ट सॉफ्टवेयर में जाए और चार्ट को खोल लीजिए। इसके बाद आपको जिस भी टाइम फ्रेम में बुलिश harmonic chart pattern का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा, आप उस टाइम फ्रेम को खोल दीजिए। बुलिश harmonic pattern के साथ बाइंग करने के लिए सबसे पहले हमें लो एंड हाई को मार्क करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर देखिए, यह रहा हमारा लो एंड हाई। हमें उसके बाद fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स को उस हाई से लो तक लगाना होगा। उसके बाद बुलिश harmonic pattern का इंडिकेटर्स लगा के लो से हाई को मतलब लो से फर्स्ट रेजिस्टेंस तक लगाना होगा। उसके बाद फर्स्ट सपोर्ट फाइंड करना पड़ेगा, वो भी fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स की 61.8% को टच करते हुए। तो ये रहा हमारा फर्स्ट सपोर्ट। और इसके बाद आपको सेकंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना पड़ेगा, वो भी fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स के 23.6% टच करते हुए। तो ये रहा हमारा सेकंड रेजिस्टेंस। मार्केट नीचे की तरफ आने के बाद सेकंड सपोर्ट फाइंड करना पड़ेगा और फर्स्ट सपोर्ट से भी लो चाहिए एंड fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल्स की 78.6% को टच करते हुए। तो ये रहा हमारा सेकंड सपोर्ट। अब हमें बाइंग पोजीशन बनाने के लिए यह देखना है, जब कोई कैंडल fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल 78.6% को टच करके ऊपर की तरफ एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाता है डॉट एंड उसके ऊपर मार्केट क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हम बाइंग पोजीशन बनानी है। और बाइंग पोजीशन बनाने के बाद जिस कैंडल को बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर क्लोजिंग दे है उसी लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाना है, मतलब ये हमारा बाइंग पॉइंट एंड ये हमारा स्टॉप लॉस। इसी बीच आपको ट्रेड लेने से पहले ही रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के 2% के नियम का भी ध्यान रखना है, मतलब कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के 2% के नियम के अनुसार ही होना चाहिए। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यहाँ पर करना है तो प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहाँ पर fibonacci रिट्रेसमेंट लेवल है वहाँ तक हमारा टारगेट होगा। तो यह रहा हमारा पहला फर्स्ट टारगेट और यह रहा हमारा सेकंड टारगेट और यह रहा हमारा थर्ड टारगेट। तो अब आप यहाँ पर देखिए इस वाली कैंडल में हमारा टारगेट अचीव हो रहा है, मतलब कि हमें इस वाली कैंडल में प्रॉफिट बुक करना है। इस प्रकार से हम बुलिश harmonic chart pattern के साथ बाइंग कर सकते हैं। तो दोस्तों यह बुलिश harmonic chart pattern के विषय में संपूर्ण जानकारी।